बोलिये श्री पुराण पुरुषत्तम भगवान को जै श्री पुरुषत्तम मास महत्मिक अथा को जै गोबिन्ध जय जय गोपाल जय जय राधार मन हरी गोबिन्ध जय जय गोविन्दे जे जे राधार मन है गोविन्दे जे जे शमाद्रणी और वन्दनी भक्त जनरू पुरुषतम मास महत्मी कथा उने अनन्त कोटी ब्रह्माण्ड नायक प्रभूप्रमात्म भगवान चो अकार्ण दयालो हुँँछ इशता भगवान स्रिकर्ष्न को महिमादे परिपून भायत्व दिन्द्द्ध कथार कोじゃ जुन्व हगवान अकार्ण दयालो हुँँछ इसता भगवान को कथा श्रवणले इसता भगवान को उजा आरधना गर्नाले भक्ति गर्नाले नपाइने क्याईबिनी छाइए तद हाक्वी यो पुर्षत्तम मैना कुने पिनी कामना नराखिकन, मनमा एक्छा नराखिकना प्रभु को प्रेमले ओत प्रोध भायरा यो मानव जिवनला सफल वनावना का लागी सुनीने, गरीने, आरधना र कथास्त्रमण को विश्रे हूँ तर येसे कारण लेकरदा निसकाम भावनाले हावली येस महिना मा प्रभु प्रेमले कथास्वुन परधा सब भागवान को अरधना गर्ना परधा चाँ तर येसे बनी रागदा के पाइन लागी मननी मनमा सवने अप्राप्पे केई शाए गायर देश। अब यहाँ हेर्नुस्ता मृत भावाक पूत्र पनी सब्राम्मल को जीवित बने काश्य। तेसी कारणले करता सर्वस्य भगवान नीप्रतान गरणूं छेल भाग्यमे में नभय का सोधे । भ्राम्मल को जिवन मा अब 12-22 वर्षक आयो है को पुत्र भगवान नीप्रतान गरदी। देशे कारल ने करला है हामिले, येस कुराला भुजे रा, भगवान बाह्त हमरा समस्त कामाना पनी परिकोणा हुनचान। तरती कामना पाय रा एस संसार मा जानमिने रा फेरी मर्ने इस पुछ चक्र मा ह्मी संदैगा परिर रहा हुनचान। इसकाणगा दै बिहाय कामान मननुछा, शुखी ब्यक्ति तो हो बास्तरमा जुसले सबै प्रकार का कामना हरुले त्यागदाश। जिवनमा दुखको सुरुवात त्यानी रहुंछा, जब तपयंको हिर्दयमा कामना को सियो गणन थाल्दाश। ये सतो पाउन पाय हुंथियो उसतो भै दिय हुंथियो भन्नका लागी हामि अनेक प्रकार का प्रपण्चहरु रस्न थाल्दाश। अनेक प्रकार का कर्ममा हामि आबद्ध हों छौ। जशले गरधा हमिला सुखा दुखको प्राप्ति हुने गर्दाश। संतुष्ट भायर प्रात्त भायकु गुरामा इस्वरला धन्यवाद दीर अगाड़ी बढ़नियो बनी जीवनमा दुख सायदय आमवई तेशी कारणी अर्दा आउन होस यस्तो दिव्य निश्काम भावनाली स्रवन गरीनी यो दिव्य पुरुष्टतन्मास माहत्मी कथामा एककेशी नहानी मंगलाचरन अगरों तत्पस्ता कथामा प्रभिश्कादेश। ओम गजाननंभु तगड़ादिशेवितं कपित्थ जंगु फलचारु हक्षं। उमासुतंसोक विनासकारकं नमामि विगने स्वरपादपंकजं। ओम धेयं सदा परिभबग्न मभीष्टदोहं तिर्थास्पदं सिवविरिन्चिनुतं सरण्यं। विर्त्यारतिहं प्रणतपालभवाब्धिपोतं। वन्दे महापुरुषते चरणार विन्दं। ओम वरहापीडं नटवरबपुह। करणयोह। करणिकारं। विब्रदवासं कानककविषं। वैजयं तिम्चमालां। रंद्रान वेणोर रदरसुदयां। पूरयं गोप विन्दैर। विन्दारण्यं स्वपदरमणं। प्राविसद गीत किर्तिह। ओम वन्देवंदारुमंदारं। ब्रिंदावन विनोधिनं। ब्रिंदावन कलानाथं। उरुषूतमादभुतं। नारायनम् नमस्कृत्या नरम्चैहिवनरोत्नमं। देविं सरश्वतिं व्याशं। ततो जय मुदीरैत। ओम श्रि मन्माहगनादी पतयिनमाःं। ओम स्री सरस्वति देभ्ये नमा, ओम स्री वेदि वियासाय नमा, ओम स्री नार नार आभ्याम नमा, ओम स्री पुरस्वत्तमाय नमा, ओम स्री गुलु चरनकाम लेभ्यो नमो नमा, ओम नमो भगवति वासु देवायो, यो स्री पुरस्वतम मास महत्मे कथा, भगवान स्री हर परिपुर्ण भाई को दिव्व्य का था हो। जस्मा हामीले अईले सम्म सुधे ब्रामण को दिव्व्य प्रसंग अठारों अध्याय समस्र बन गरें। अब सुधे ब्रामण को जिवनमा भागवान का अशिरवादले वार हज्जार वर्षक आयू भाईको पुत्र प्राप्त भाईपल सुष्चु गदे। अब यां भागवानने दर्शंदेर सारा कुर बताउंदा सुधे बले भने प्रभो यो पुरुषतम मास्वाने को कि हो। कसरियाज मला यस्तो भाग्य मेंन भाईको कुर प्राप्तिभो भागवन आग्यां गरी वक्षन होष्चु भनेर उनले प्रस्ण गरे काशन। रद तेही प्रश्णको उत्तरमावाहनिले उन्नेशु अध्याय भागवान स्रीहरीका मुखार्वन्दवाट स्रीपुर्श्वतम मास् महत्मिहनी सुन्न गैराक्यकाशं। अथा एकोनवेंच वाध्याय सुतोवाचा इति ब्रवाणं प्राचीनं मुनिमाह तपस्मिनह प्रीण इन्नीव सदवाच नारदो मुनिश्वतमाः। ये समस्तर इसीहरु हो येह कुरा नारजीले बद्रिक आश्रमरहन भाईका स्री नारएं लाई स्वन्न भाईको थियो। येता पट्टि द्रिणधन्म महराले वालनेक रिशीलाई स्वोधी रपनु भाईको थियो। तेरी कुरा सुदेव ड्रामन लाई भागवान स्री हरले। क्ये बतामल होता। स्री हरी रुवाच दिज राज कृत यत्ते नईत दन्य करिश्यती नतत ब्यत्ति भावान्यूनं येनाहं तृष्टि माप्तवां। मेगा जस्ता गंबिर बाणी ले भागवान ले सुदेव लाई हर दाई। आफना बडधास्त उठाओं ले भन्ना हरलो। के भन्ना वत बन्दा। ये दिज राज तिमले जो तपश्या गरे। जो कस्ट उठायो। तियो कसरी पिन आज सम्मा गरेको छाई ना। तिमले यो कसरी प्राप्त भयो फाल बन्ने कुराको बिस्त्रे जानकारी तिमले पेनी हुने कुलोपनी भाय ना। थाच है ना। मतिमला बताँ सुयू पाशरी rocks बोता है भाबो तिमुरुक जो पुत्र नुम्रत्त भाई रर एक मैना सम्मा तिमले काकमा योग सक्तेली नकूने बनाई रराख्यो एक मैना सम्मा आकासवाळ जो बरशा बरशी राख्यो रे एक मैना सम्म सोक्म डुवेर ते बर्षम तिमिहरू दुबै दमपती भीजी राख्यों त्यो मैना कि थो तबंदा आयममाम प्रियो मासह प्रयात पुरुषत्तमह यो मैना ता मेरो असाद्धै प्रियो मैना पुरुषत्तन मैना थो तिमी हरुले तेस मैना को शेवा गरे कासव। तत्से बाते समाजानी सोक मगनस्य सस्त्री यह सोक मा डुवेरा। तिमी हरुले तेस मैना लाई बेतिद गर्दा भयो। एक मप्य उपासं यह करत्यस्मिन तपो निरें। एक महिना सम्मा ति महरो ले सोक्मा डुवे गारण ले गरदां केई पिनी खाये नौं केई पिनी पियुँदा पिनी पिये नौं मला मासे धिके मासे मासाख्य पुरुषत्त में तेसे कारने गरदा ति महरो को योग मल मास वने राजानी नी अधिक मास वने राजानी नी एस महिना माती मेर को उपवास होना गय बागो यो पुरुषत्तम मास कस्तोत वंदां पहार जत्र थुप्रो भायको पाप छा बने आजसम्मा गरिर जम्मा वयको पाप छावने पने इस मैनाम उपवास गरणारे एस मैनाम मेरो पुझा आरधना गरणारे असा वनंत पापानी भश्म कृत्य दिजोत्तमं ती सबै पाप हरू भश्म वैर जाने गर्दशन सुरयानम समारो इहा बैपुण्ठम याति मानवह तेश बशाडी देवता हरत्वारा पुछित वैर मेरो बैबुण्ड धम्मा आउने तीनी हरुलाई सुबसव भागे पुरसतम मासमा तीमी हरुले एक मैना सम्मा खाने प्यूने क्याई गरे नौना रा आकास बाटर दिन रात मुसल धारे वर्षा भाई को बेलामा तीमी हरुको तीनै काल को इस्नान होना गयो ब्यान दिवसर सादर तीनै काल मा इस्नान होना गयो इस्नान को फलपनी तीमी प्रात्त भायो, उपवास का खल्बनी प्रात्त भायो, यशरी सोख मांग न भयता पनी, ती मिहरू ले नजानी कने पुरिसतन मासम उपवास गरना गयो, इस्नान गरना गयो, तेसे को फल शुर्ब आज़ ती महरू लाई, यस्तो दिव पूत्रर मेरो दर्शन प्राप्ति बली पुरुषतम मास को जय है नुस्ता नजानी कन गर्दा पनी यो मैना मा शेवा गरनाले भगवत दर्शन र भगवत किरिपाग ये शरी प्राप्त होंद रही छा जसला है पुर्व समय मा स्वाइन भगवान ले के बननु भगवत तेरो लागे नाई शाइना शाइना पू पुरुषतम मास को शेवा भगवान ले 12,000 वर्श का आयू मनाई दिनो हो वने हानले जाने र थोरे धेरे परमात्म को शेवा गरे हो भने आमला 12,000 वर्श को पूत्रत चाईये को छाईया मरे को छोरो जागन पनी पारे को शाईना जिवंदे रायका आप्राइसंग रायका सुखी रहून परिवार मा सुख सांती बड़ोस यो जीवन धान्ने होस प्रगुको दर्शन प्राप्ति बड़ोस पन्ने एक्ष्या जाने रहे हामे थोरे धेरे ये पुरुषतम मास मा गर्शन हो बने कि आमरो लागी भगवान ले 900 नोला कि आमरो उद्धार नोला अवस् तेसे कारणे करदा या भगवानले क्यो बन्दन समंदा एक बटक ब्रह्मा जीले जति पिनी बेदमा बताईये का सांस्तरमा बताईये का बर्ता उपासन साधन अरुषन ती साधन हरुला यवट तराजमा राखन भाय चा आरको तरक पुरुषतम मास को बर्ता को फल ले रा शाद नरु लगू हुना गए, अर्थार हालु ग्या हुना गए? येस तो देरे मही माच पुरुषत्तम माच अस्तो सर्वात्रास्ति तपोधनां तथापी पृतिवी लोके पुझीता सफलो भवे ये सरी ब्रह्म लग्मा मनी भारी हुना गय को पुरुषतम मास को ये स्पृर्थि मितल्मा सेवा गर्नाले सबै कुरा को सभल्दा प्राप्ति हुन्छा तस्मा सरवात्मना बच्षा भवां गान्योशे साम्प्रतम तेसे कार्णे गता है बाबु तिमी धन्य सव जसली एक मैना सम्म पानिमा रुजेर पुरुषतम मास को तिमी बाट शेवा हुना गयो तपह परमद्दा रुनम जसली मानव जिवन पायर अजे प्राप्त भयको पुरुषतम मैना को शेवा गर्दैन एस मैना मे इस नांदाना दी रहित भयर जानी जानी कनबने छोड़द चबने तियस्ता ब्यक्ति हर लाई जन्म जन्म आन्तरमा दरिद्र हुनु पार्नेशा दुखी हुनु पार्नेशा मानसम जन्म संप्राप्तिय मासी स्री पुरुषतमे स्नान दान रहिता दरिद्र जन्म जन्मनी बगवान वांन्वण जन्म जन्मांतर मा धरिद्रहनू पार्ने Gustaf तिसे कारले करदा सके दान गर्नू सके भगवान को शेवा पुझाअर धन गर्नू करनू के न शके इसनान मात्र ayrपनि जीवले येस मैंन मा गर्ने गर्न परदाू येस प्रकार को भगवान ले यहां आग्यां करदे मन्नुंच तास्मात सर्वात्मना योवै सेवते पुरुषत्तमे समे बल्लवताम याती धन्ने भागयुतू नरहा तेसे ही कार्णे करदा येस मैना को सवाईले शेवा गर्णू परदाछा, पुर्षत्तम को शेवा गर्णू परदाछा, ये मेरो असाध्धे प्रिय मैना भाय को कार्ण गर्दा, तेसला ही मा भाग्ये मानु मा आय दिन्छू, तेसको भाग्ये को जागरिद मा आय दिन्छू येसरी भागवान ले दिल्वे पुरुषत मास्कों मैमा आफने मोखार बेंदबार्ट सुधेवलाई बतायर लवत बाबो शुखपुर्वगराई है तीमरो कल्यान हुनेश अभावने जन्ममा तीमिले आफनो पुत्र को वाणिलाई समझेर अगाड़ी बड़े ही भनेर भागवान ले समझाई बुजाई गरेर एवा मोखताहरी ही सिग्रम जगाम जगदेश्वरम येसता जगदेश्वर भागवान करण माड़ भायर खेरी आफनो बाईकुन्द थाम तरपज्वर जगे पचाणी उनहा जीविद भाय को आफनो पुत्र संग रमाईर आफनो भागेलाई जैजे कार गरदेए भगवान पुरस्तम को जैजे कार गरदेए ती सुदे ब्रामन आनंद कर स्षात्म रह दाभई इसरी भागवान पुरस्तम को शेवा गरना ले आफनो जीबन माय को एस प्रकार को परिवर्तन ने देखेरा ती सुदे ब्रामन आसाद्ये प्रसन भयरा पर्थे तिन बरशमा आउने पुरस्तम माश को उन इ ले शेवा गर्दे गर्दे जाला हजार बशव सम्मा भगवान को शेवा पुझा आरधना गरे रहते सेश्युग मा उल्ली आतेन्त सुखपुर्वक आपential पुध्र का सात्मा सुखबै भवलै प्राप्त गरे रह और आंतिम्मा भगवान को धांमा प्राप्त भईर भगवान के परदान अनुसार और अले ती स पुर्वजन्म का सुदेव अईलेका द्रिडधन्म महाराज हो बागु तिमले पुर्वजन्म महारेक भगवत सेवा पुर्षतन को आरधना को खल सरु तिमिला आज गुड सुन्दरी जस्ती असाद्धेश लक्षणा पत्नी प्राप्त भै केशन येस तो अकंटक राज्य प प्राप्त भै येस प्रकार को सुख भाईभग सत्र रहित राजा तिमिहोन पाउन को मुखे कार्ण ये हो बागु ये सरी सुख पायरा आनन्दमा रमाई राकेको बेलामा तिमले भगवद भक्ति विर्षियो पुर्वजन्म को नाराण को दर्षन विर्षियो संसारे साग अरे मगनम विशया बाला दूसिते यो विशय बास्नरुपी इस्तरी पुत्र धन राजिको पईभग माडवेर विष्ण भाति वाट रहित हुने गयेको जंगलमा गयरे सिकार गयेको इस्तार कृति हरुले तिमिलाई फेरी संसार माबान ने देखिरं पुर्वजन्मा मा ज तु सुगदेव स्वरो थियो तेही स्वरो ले सुगा को रोप धारन करेर तिम्रो उद्धार गर्न का लागी त्यों स्वर रूपमा आयरत्यों स्वलक भोलेको हुँ पुत्रवो धर्म क्योंच मने बाबु पुम्णाम गरेको नरक बाट जसले तार जसले पुत्रवन्ने आजम मैले जन्म जन्मांतर को पुरो जाने को यत्रो आशिर्वात पाय को छवर भायर पनी मेरा पिता को मैले उद्धार गर न सकीना मा जिवुदू साधा सदे मेरा पिता विशे बास्नमाड़ो बेर यदि नरकलाई प्राप्त गरे भने मेरो कर्तबे पुरा हो लाई न भने शोचे रा तीम्राच्वरा नाई शुकरूप मा आयरा बताय का हों उन्नामा नरकाद यस्तो त्रायते इपित रहस्चुत इती सुर्त्यात बोधोपी स्या देवाध्या अन्यथा मामा भन्ने बिश्मा सोचे बेर को गाकी अनुसार उन्नामगरिको नरकबाट तार्ला परन करत बे भाईकन कारणी गरता बताऊंशु भने रा आपना पिता को उपागार गरना आयका हों मने रा वालमी की रिशेले बन्न भो र तीमीले पप्तो बोध गरने भनेको यह कुराह बाबु दीमले आपना जीवन ला भुजा आपना जाग कान आयको पाजानी यो कियेका ल प्रणने पप्तो गोल। एस्प्राला बुजा बाबु भने रवाल में किले दिर्ण दन्मले सम्जान भोर। आखनो जन्म जन्मा आंतर को जब। एस्प्रकार को ब्रितांत जान भो। महा असाद्य आश्चरे चकेत बिनी हुनोगो रह सारा कुरा जाने रह महा को जिग्या सर्मने शांत हुनागो। लवत भाबु मैले तिम्रो जिमन मा भाईको सारा प्रश्ण हरुको उत्तर तिमिला माले प्रदान करें। तिम्रो किये कारणले गरता शुगा आय को रही शा। तिमला यस्तो संपति कीना प्राप्त भय को रही शा। यसको सारा उत्तर मले तिमला दें। अवोमा असाद्य पवित्र पावन रहे को सरयो नादी तरफ जानूशा। आपना कुटी तरफ जानूशा। लवत भागु बशाही बने र। अब भक्ति मार्गला अपना वही बनने आश्र बाद्य र। वालमे के जाना थाल्मोर तेई समयमा द्रण धन्माले प्रार्थन पुकार गर दै। के पुराहर। बनन थाल्मोव बनने प्रसंग के साथ उन्नेशव अध्याय। यहा निर विस्रामली नगाय कोशा। ओम इती स्री ब्रिहन नारदी पुराणी पुरुषतम्मास महत्मी स्री नारण नारद संबादे। बालमी की नूकत दिर्ण धन्गोपाख्यानी। पुरुषतम्मास महत्मी कथनं नामैक बीमसो अध्याय। स्री क्रिष्ण गोविन्द अरे मुरारे हिनाथ नारायन वासुदेव। स्री क्रिष्ण गोविन्द अरे मुरारे हिनाथ नारायन वासुदेव बाशुदेवं भजा। वासुदेवं भज ओम वासुदेवं भजा। क्रिष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने। प्रणतक्लेश नाशाय गोविन्दाय नमो नमह। बोली स्री गणेश भगवान को जए। क्रिष्ण क्नय लाल को जए। पृस्वत्तन भगवान को जए। सुदेव नमन दंपती को जए। भकतर भगवान को जए गरुण जी महाराज को जए। कथा सुन्ने वक्त हरुपनी जै। आजबो आनंद पूझे वैदेखसात्य सनातन हिंद धार्मको जै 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 श्री राधे श्री हरये नमहां सबय का जिवनमा भगवान पुरसवत्तमले शुख सांति संविध्धी अभिविर्ति कर दिनु होस। सबय का सुभवान कामन हरले परिपुरुण कर दिनो होस। मन्मा कामने आउनन परस्ते सकिषिंको बुद्धी मती गती भागमांदे प्रदान्दवर नुहुस मन्मी कामन का सात्मा भुली हमे बीशों अध्याय को दिन्ब्य प्रशंग का सात्मा उपस्ते धुने नेशों बंदे आजगलागी यस अध्याय वटा विश्राम लिने नम्मा भागवते वासो देवा